आज हम लेकर आए हैं आलू पराठा बनाने की एकदम परफेक्ट रेसिपी। इस तरीके से एक बार बना करके देखें, बहुत ही आसान तरीके से हमने इसे बनाया है और बहुत ही परफेक्ट बनते हैं aloo ka paratha. आलू पराठा बनाने के लिए सबसे पहले इसका हम डो लगा लेंगे। एक कप हमने गेहूं का आटा लिया है, उसमें एक चम्मच हम घी डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। आधी छोटी चम्मच अजवाइन और कलौंजी इसमें मिक्स कर लेंगे अच्छे से और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका हम डो तैयार कर लेंगे। घी के जगह आप यहाँ पर कुकिंग ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट डो बना लेंगे। सॉफ्ट डो रहने से पराठा अच्छे बनेंगे। तो हमने डो तैयार कर लिए हैं और इसे ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि डो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं पराठे के लिए। तो यहाँ पर 4-5 आलू को हमने बॉईल करके मैश कर लिया है। गैस पर हमने एक पैन लिया है, फ्लेम को हमने मीडियम रखा है। इसमें 2 चम्मच हम कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ लहसुन, 4 से 5 बारीक कटी हुई हरी मिर्च और 1 इंच अदरक को हमने बारीक काट लिया है। इन सबको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। इन सबको तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी थोड़ी देर पका लेंगे। टमाटर को तब तक पकाएंगे जब तक कि ये अच्छे से गल ना जाए। यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड कर देंगे। नमक से टमाटर जल्दी गल जाएंगे। तो टमाटर अच्छे से गल गया है और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच किचन किंग मसाला हम ऐड कर रहे हैं, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च। इन सबको भी थोड़ी देर हम भून लेंगे। मसालों को थोड़ी देर हम भून लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन चला जाए। तो थोड़ी देर मसाले को हमने भून लिया है और अब हम इसमें मैश किया हुआ पोटैटो को ऐड कर देंगे। इसे भी मसालों के साथ थोड़ी देर हम आलू को भून लेंगे। अब आलू को हमने थोड़ी देर भून लिया है और ये हमने स्प्रिंग ऑनियन लिया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो इसे भी हम थोड़ी देर डालकर भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा आलू पराठा बनाने का ये जो स्टफिंग है ये अच्छे से तैयार हो गया है। और अब हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, तब फिर हम पराठा बना लेंगे।
तो अब हम पराठा बनाएँगे। हमने इस तरीके से एक लोई बना ली है आटे की और इसे थोड़ा सा फैला लेंगे बेल करके। इसके बाद हम इसमें स्टफिंग डाल लेंगे और इसे इस तरीके से मोड़ करके ऐसे बंद कर देंगे यहाँ पर बीच में। इसे अच्छे से बंद करके और फिर हम बेल लेंगे। तो चारों तरफ से इवनली बेलेंगे, अच्छे से बराबर से बेलना है इसे, तो पराठे अच्छे से फूलेंगे। तो इस तरीके से हमने पराठे को बेल लिया है और अब हम इसे सेंक लेंगे। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक आयरन तवा लिया है और इसके ऊपर हम पराठे को उलट पलट कर सेंक लेंगे। इसके ऊपर डाल देंगे हम थोड़ा सा घी। आप चाहें तो कुकिंग ऑयल भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। घी लगाते हुए इसे उलट पलट कर हम पका लेंगे। इसे अच्छे से हमें क्रिस्पी होने तक पका लेना है। तो पराठा बिल्कुल क्रिस्पी हो गया है और अब हम इसे उतार लेंगे। इसी तरह से सारे पराठे सेंक लेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करें और इंजॉय करें आलू के पराठे को। तो रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, शेयर करें इसे अपने फैमिली तथा फ्रेंड्स के साथ। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.